ओम वन लेगवा मातर मित्रो आज स्वागत है आपका आज के नए व्लोग में सबसे पहले तीन सांसें एकदम सामाने सांस जो हमारे मन को एकागर करने में हमारी सहेता करेगी हम अपनी सांस को बैलन्स कर ले उसके बाद हाँ जोड़कर तीन बार ओमकार का उच्चारन तिकि उमकार का जो हम नाद करते है न उच्चारन करते है न इससे हमारा मन शांत होता है मस्तिष्क को एकागर होने में सहेता मिलती है क्योंकि जैसे जैसे मन शांत होता जाता है वैसे वैसे मस्तिष्क भी एकागर होता जाता है और तीन बार ओमकार का उच्चारन इसलिए अनिव जाते हैं तो इस प्रकार तीन बार उमकार का उच्चारण किया जाता है और यदि आपको लगता कि आपका उमकार छोटा है तो आप अधिक बार भी कर सकते हैं पांसे दस बार भी कर सकते हैं अब उसके बाद सबसे पहले मुझे अपनी शरी को चेक करना होता है कि कल से क्या कं आप पीछे जाते हैं यह आपकी रीड की हड़ी को पूरा कर्व देता है जो रीड की हड़ी के गायम के रूप में बहुत अच्छा काम करता है आज मेरा पेट मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है पर पतानी सच मुझे कम हुआ यह नहीं या मैं अत्र हम वियायम करेंगे तो पता चल जाएगा और मित्रों सुरियनमस्कार आप विस्तार से समजना चाहते हैं देखना चाहते हैं करना चाहते हैं क्योंकि समझके करना ज़रुरी होता है तो इसी वीडियो के description में आसन प्रेस्ट में आपको अलग-अभ्यास कैसे आप करेंगे उस पर विस्तार से वीडियो मिलेगा हां आसन थोड़ा सा स्लिप हो रहा था क्योंकि इसके नीचे मैंने चटाई नहीं बिछाई थी तो कल चटाई बिछाओंगी मैं भूल गई थी क्योंकि मैं बहुत दिनों बाद इस तरह से बिछाया है तो मैंने दिमाग से बात निकल नमस्कार जो करते है न वह ऐसे ही करते है इसमें जो ठुड़ी टिकी है उसमें सर्टिका होता है पर अभी सर्ट एकने के मिरी स्थिती नहीं थी इस लैजमे कले जिन टिकाई है उसके बाद यह भुजंगासन का अभ्यास होता है और यह भी हमारी जेड के लिए बहुत अच अच्छा काम होता है लेकिन उसकी लिए स्रण्यमस्कार का अभ्यास आपको पूरा होना चाहिए यह दिन नहीं होता है यह देखें यहां थोड़ी करने में दिक्कत हो दरी पे मेरे आसन पे कल इसको और बैटर करूंगी क्या है न जब तक अभ्यास करने में एकाग्र नहीं अनने से सब उल्टा दिखता है तो कल घड़ी भी मुझे उल्टी चल रही ऐसा दिख रहा था मदब सवाचे से पौने 6 बज़े ऐसा दिख रहा था आज आपको टाइम प्रॉपर दिखेगा क्योंकि आज मैंने फ्रंट नहीं बैक कैमरे से जैसा आम नॉर्मली बनाते न इ है और बाद में जाके यह भी होगा के घुटने से इस तरह मेरी नाक पहले लगती थी मतलब कहूं तो तीन साल पहले करीब लग जाती थी और बीच विच में अभ्यास करने पे थोड़ा प्रिशर देने से लग जाती थी अब क्या है ना आप शरी थोड़ा फ्लेक्जिविल तो यह मैंने थोड़ा गती बढ़ाई थी पर यह मैं गती उतने ही बढ़ाती हूं जिससे मुझे गर्मी ना बढ़ जाए क्योंकि गर्मी बढ़ने से मेरे शेर में स्थितियां बिगड़ जाती है इसलिए मैं उसको नहीं करना चाहती हूं तो यह मैंने उसके लिए वैसे क या अब पदमासय लगाने के बाद मुझे क्या करना हमेंने क्या किया मुझे ऐस याद नहीं है हाथ उपर हाथ उपर करने से क्या होता है हमारे जो पूरा अपर वैली फेट चैस्ट है सब खुल जाते हैं तो हमारे सांस लेने में सरलता होती हैं यह अप भीयास करेंगे आप देखना आपको इसमें च्छी कि आ सकती है नहीं खासी आ सकती है या जम्हाई विशेश पर आ सकती है और किसी किसी को बहुत जादा गैस भी छूटती तो आपको क्या हो रहा है मुझे मुझे करके बता कि मुझे जो है कि कितना प्रेशल मेंने हाच करके घेड़ करें इसमें आज मेरे मोड़क सकेमिन थोड़ा थह. जाता है करते करते वरना यह हाँ जो है ना कांसे टाच होने चाहिए यह कल और सुधार के आगा कि कहा ना 15 दिन बाद जो व्याय में शुरू किया है थोड़ा आलस भी है थोड़ा मन में ना करने का भाव भी है कि करने की ज्यादा इच्छा नहीं होती है जो हम आराम कर ले तो कि जैसे कैसे कैसे धीरी धीरी उजाला होता चला जाएगा वो आपको टाइमर दिखाए देगा लेकिन आज मैंने व्याय में लेट किया कल भी लेट किया था कभी कभी तो मेरा व्याय में चार बज़े सुभी आरम हो जाता है तो आपको पीछे का टाइमर तो नहीं दिखने रहे हैं वो इस तरीके से बहुत अच्छे से व्यायम कर सकते हैं उनको कोई भी कैसा भी प्रॉब्लम नहीं आएगा करने में मेरे साथ करते चाहिए आपको बहुत अच्छा लगेगा आदे घंटे का व्यायम हमारे लिए बहुत होता है प्रयाप्त होता है हाँ यदि आपको वजन आदिक कम करना है तो सबसे कभी मैं आगो भी बताऊंगी कि आप इसको कितना नया और ज्यादा कर लें ताकि आपका वजन कम होने में आपका शेरी जो स्टो डोल है बनाने में आपकी साहता मिलें पर आप जब मुझे से प्रशन करेंगे तो मैं उस टाइब के वीडियो सके यह मैं बार बार उठिश लिये रही हैं वैसे तो आम नीचे रहे भी सकते हैं पर क्या हैँना आज मैं सांस शुरॉपकित जितनी दिर मेरी सांस शुरुकी हुई है और ऊपर आके सांस भरती हूं और फिर मैं सांस तापिस छोड़के आगे ढ़े जुख्ती हूँ तो य वर डमें तो है मन में तो पता है लेकिन होटों पर नहीं आ रहा है तो इसी श्थिति बन जाती है और ये जो है वह जो या भ्यास वे नमीतलो ये सर्दर्थ के लिए नाक बंधो उसके लिए उसमें ऐसा लगे जैसे कुछ प्रेशर सा आ रहा है बट सरदर्थ के लिए बहुत अच्छा ब्यास है जिनको memory loss होती है या memory कम रहती है सर में बार-बार ऐसा कुछ vibration जैसा होता है सर में सुनपन है उनके लिए ब्यास बहुत अच्छा है इसमें मैंने बल जाएंगे ना उतना ही आपको ये सर में रिलाक्स करेगा तो मुझे सर में हलका सा पेन जैसा हो रहा था ये जो भारीपन है ना गले में उसके करण जो खिचाव आता है ना गले वो सर को भी खिंचता इसलिए उसमें थोड़ा सा खिचाव था इसमें मैं इस अभ्यास को मंडूकासन मजरासन में होता है और कला दिया आपने कल का वीडियो देखा हो तो मंडूकासन में मेरा सर बहुत मतला मैं इतना नहीं चुक पाई थी बहुत उपर है गई थी और कल मेरे पेट में पीड़ा हो रही थी और आज मंडूकासन करने में मुझे कोई पीड़ा नही हुँ इतिन दर्मेरी सांस रुख जाती है पहले तो इससे ज्यादा रुख जाती थी अभी नहीं रुख पारी पर देरी वह भी आ जाएगा उसके बाद दूसरा हाथ से मैंने किया और वैसे ही जुक्के तो यह पेट कम करने के लिए एप क्या एक केर तो ताकि मुझे जितनी दीर उतनी देर के सांस नहीं रुखती है तो कि जल्दी ज़ुख सकते हैं वह भी चलेगा कोई दिक नहीं है यह कैना कि आपको करना आ चाहिए टीन बार करूंगी आप हो सकते उसमें पांस से साथ बार दस बार भी कर लें क्योंकि सांस इतनी कम दुखेगी उतना आप हो जादा करना पड़ेगा इन दुन मोझे सुरेयद्स के बीच में याद नहीं आता तो रह जाता है तुwo सुरेयद्स के बीच मैं सब्सक्राइब दूसरे अभihrajत करनी होते हैं सबसुद्स्य एंवेकर ब्रक्त गरणती करण मेन्स करनी होती हैं हाथ ठीक हुए पर इसमें मेरा भैला थीक से नहीं हो रहाइं तो मैं इसको ठीक से नहीं कर पाई हूं हुआ को हाथ चीछ पाह्ट पार थीचनविया घर्दन पीछे लिए घिकन हरे हैं हम प्रयाश करते हैं कि आगे बढ़ पाएं आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं कोई बात नहीं जितना हो रहा है उतना करिए उसके बाद धीर ये से बैलन्स किया तो वो थोड़ा सा हो गया पहले नहीं हो पा रहा था दोखो अभी आपके सामने किया था नहीं हो पा रहा था हां टेक के थोड़ा आपने आप कोई कागर किया कि कहा ना यदी मैं बोलते मोलते करने जाओंगी बिल्कुल नहीं होने वाला है मिरसे इसलिए उस समय मैं शांत हूं सांसो पेध्यान के साथ कर रही हूं ताकि इसको मैं कर सकूँ कि मुझे करना प्रधान है करना ज़रूरी है इसलिए मैं ऐसे करती हूं अब यह जो अभ्यास मैंने किया है यह सुर्यनमसकर का ही दूसरा अभ्यास है यह थोड़ा पेट को कम करता है और साथ ही हमारे कमर को रीड की हड़ी को फ्लेक्सिल बनाता है आप देखते हम अकसर जो सुद्रण बनाता है यह उसके लिए आभ्यास बहुत अच्छा है में तो यह अभ्यास आभी कर सकते हैं और यह थोड़ा थोड़ा अपने आपको आगरे जारी हूं तक ही आगे वह जो दंड बैठक करते हैं दंड के लिए मैं तैयार हो सकूँ यह मैं उसका अभ्यास कर रह अठारा से में दंड बैठक नहीं लगा पाई हूं यह उसी एक दंड का हिस्सा है मैं ओ किया है ना मन मानता नहीं है करने का मन भी करता है और और ना होने की स्थिती भी बनती है, दोनों बाते होती है, प्रयास करूँ कि कैसे अपनी जो बचीवी गर्मी उसको भी शान्त कर लूँ, ताकि सारे व्यायम में फिर से कस हो, क्योंकि मुझे व्यायम करना मेरा एक चाव है मुझे, ये मुझे बहुत आनंद का विशय लगता जैसे लोगों को महिलाओं को मेक अप करने में आनंद आता है, मुझे नेचरली मेक अप लेने में आनंद आता है, मुझे व्यायम करने में आनंद आता है, जैसे लोगों को आनंद घूमने में आता है, मेरा व्यायम में होता है, वो आनंद, अभी मैं आदा घंटा कर रही बरना पहले मेरा व्यायम एके घंटा भी होता था पर अभी नहीं कर रही हूँ कि अभी स्टार्टिंग कर रही हूँ तो दिरी-दिरी हो जाएगा अभी ये कंधरासन या सितुबंधासन है इसका बहुत मैं अलग से आसन प्लेलिश में दिया है इसमें मैंने क्या बताया तो आप आराम से डूंके कर सकते हो विस्तर से समझ जकिए ये क्या है इसमें ऑपर रही है उपय की बढ़ सा जैल रही है वह उजला देता जा में पेन होता है नहीं अभी तो इसी का अभ्यास करना है जैसा जए समझ में आता है वो अभ्यास मैं करती हूँ, आप देख सकते हैं, कि मैं इधर दो दो देखती नहीं, मैं बस लिखे कहीं नहीं रखा है, बस नॉर्मली चल रहा है, अब उसके बाद इसको मैंने गायम की रुप में किया है, इसी अभ्यास को, कि हाँ, जब हम यह करते हैं न मित्रो, यह हमारी आतों को सबल बनाता है, मित्रो, आते यदि हमारी सही हो जाएं, आते फ्लेक्स बेल हो जाएं, आते हमारा पेट साफ करने में हमारी साहता करें, तो सब कुछ ठीक हो जाता है, पर पेट साफ करने में जब साहता मिलेगी, जब आप स्वास्तिनिम का भी पूरा पालन करोगे डिस्क्रप्शन में स्वास्तनीम प्लेश भी है, रोकों के घारण प्लेश भी है, आप यह दो प्लेश की वीडियोउच देखेंगे और इसका पालन करेंगे तरूळा इसके कहसा भी को भी रोक है उसको को ठिक करने में आपको पुई साहता मिलीगी यह मरकटासन का भ्यास है यह कमर दर्थ को कम करता है कमर के रीड़ के हडी को ट mois बनाता है कमर के एक प्र Till को सैट करता है में ठाकान की चरिवी बने तो मैं गती ना बढ़ू जहां मेरी थकान की स्थिति नहीं बनती है वहां में थोड़ा सा गती बढ़ा लेती हूँ ताकि वह अभ्यास और अच्छे से ठीक से हो सके और आपको भी सही समाधान मिल सके तो यह दूसरा अभ्यास है इसका यह आप देखे यह हमारे जांगो नहीं कर पाते हैं वह करेंगे तो इससे वह फ्लक्सिवल बनेंगे जिसे मन पर कंट्रोल कर पाएंगे और मन पर कंट्रोल करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रप्शन में फाल्तु विचार मुक्ती प्लेडिस्ट भी मिलेगी जिसमें बहुत सारी वीडियो आपको समझ करते हैं अपने चैनल ओमें में थे चैनल हैं एक प्रभा भारतिय के नाम से उसमें मैं भोजन की डालने वाली हूं कि आपको कैसे बनाना चाहिए कि आपको भोजन करना चाहिए नहीं एक पैर्स है तो पहुतना मुझे सीधा करको कि क्या है न मैं वीडियो बनाती हूं तो उसमें हम बहुत सावधानी से बनाते हैं बट जब हम खुद एक्सिसाइज करते हैं तो सांसों पेध्यान के साथ करते करते कभी थोड़ी चीज़ें आगे-पीछे हो जाती हैं तो कल मैंने वह पवन-मुक्तासन किया था आज य आसन ओत्तवर होता है तो यह नावी सैट करने के लिए ना भी जिसकी बिग जाती है ना भी बारवाट डिग जाती उनके लिए बहुत अच्छा अभ्यास इसको आप कर सकते हैं इस अभ्यास में आप रूक भी सकते हैं यह नौर्मल चलती रहेगी और मैंने गलती कर ली थी पैर आप पैरों के अंदर ले ली थी हाँ पर मुझे याद आ गया था तो मैंने बाहर भी कर लिए कि क्या है ना हाँ जब अंदर होते तो बंध जाते हैं तो कभी कभी कंधे में पीड़ा आ जाती ही मुझे हलका सा लगा था इसलिए मेरे हाथ बाहर अपने आप निकल आए हैं अब देख सकते हैं तो यह जो अभ्यासन अमित्रों यह नाभी को सेट करता है और यह जो है ना यह मेरा प्रयास है कि भई कैसे भी मैं पीछे अपने पैरों को टिका लूँ अर्थात पीछे पे टिकाने का मतलब है मेरा कि सर्वांगासन के बाद हल असर्वांगासन तो मैं कर लूँगाभी में करने वाली हूँ यह भालस करने का प्रयास करεί ती तो कोई बात नहीं लुड़क गए तो लुच्छे नुकसान करने जैसे नहीं बनी उसके बाद यह उत्तानपादास्जान तक है आज मेरा प्रयास 30 डिगरी पर मैं कर सकूं हल तुसको छोड़ दिया थोड़ी थोड़ी सांस रोक के किया वरना पहले में इसमें करीब एक मिड़ सांस रोक लेती थी अभी 15-20 से किन्ड मुश्किल से रुक रही है पर कोई बात नहीं धिरे-धिरे अभ्यास करेंगे हो जाएगा अब मुझे इसको आगे बढ़ाना है अब अधन के लिए अच्छा होता है रिड की हड़ी के लिए अच्छा होता है अब मैने प्रयास था कि बेए पैर पीछे लग जाएं लेकिन नहीं लगे इतने में ही अटक गई है कोई बात नहीं अब एक्शुली देखा जै तो यह हल्की पोज जैसे आपने लेखा होगा किसान खेती में जब हल जोता है तो उसकी आखरती कुछ ऐसी ही होती है तो वो इसलिए इसको हलासन कहा जाता है कि अभी पैर पीछे टच नहीं हो पा रहे हैं तो मैं पैरों को पूछे पूरा टच नहीं कर रही हूँ कि मुझे बल का प्रयोग अपने साथ नहीं करना होता है और कि गती बढ़ाने से दुर्गती हो जाती है और गती ऐसा नहीं कहली आप एक्सेसेज में गती बढ़ाते हैं जब आपने साथ आती यानि की बल का प्रयोग करते हैं जब रश्ती करते हैं तो भी गती बिगड़ जाती है तो ऐसा काम नहीं करना चाहिए इसलिए मैंने इसको वहीं छोड़ दिया बस प्रयास किया कल से आप देख सकते हैं कल का वीडियो आपने देखा हो इसे पहले कल का वीडियो प्लेश्ट में मिलेगा और उसमें आज का व्यायम थोड़ा सा जाता हुआ है अब यह जो है उठा नहीं जा रहा है पहले मैं यह 25-50 तक कर लेती थी और और अपने पूरी रीट की है डिको पूरे सरी के जॉइंट को फ्लेक्जिवल बनाने के लिए बहुत अच्छा ब्यास है कल आपने देखा था कि मैं इसको कहां तक कर पा रही थी आज यह उससे थोड़ा बैटर हो गया क्योंकि मुझे जब तक मेरी नाग जमीन पर नहीं ल लगाती उठने के लिए नॉर्मली मैं साड़े तीन-चार के विश्यमों उठ जाती हूप लेकिन आज हवा बहुत अच्छी चल रही थी मैंने पंखा नहीं चलाया था यहीं जहां यह दरी विश्य है ना बस यह मालों में यही मेरा बिस्ता रहसी पर मैंने व्यायम करती तो जो खिड़की जो खुडी रहती ना उसे जब बहुत अच्छी ठंडी ठंडी हावा आती है और इसके लिए नीन बहुत अच्छी आई और कहते है ना यह ठंडी हावा के बाद थोड़ा सा सरीर स्टिफ हो जाता है जैसे मैं पंका बंद करवाती हूँ मैंने खिड़की जो उठी नहीं हूँ बस नीन पुरी हो जाती आंक खुझ जाती तो मूड़ जाती हूँ पर हां मेरा यह प्रयास होता है मैं आज तक मैं जहां तक देखा है मैं बहुत बिमार हूँ उसके अलावा मैं कभी पांच बजे के बाद दिस्तर पर नहीं रहती तो आज मेरी आंक लिए पांच बजे ही खुली थी अब यह थोड़ा फ्लक्जीवली के लिए एक्सराइस होती है यह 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 डिस्पैलेंस होगा था पर डिस्पैलेंस उतना ही होता क्योंकि यह केवल हिप्स की जो ठोटी सी हड़ी होती है उस पर टेक जाना कभी-कभी मुश्किल होता है पर भी भी नहीं हो पा रहा है और हां हलका सा हुआ यह हो गया अब यह बैलेंस हो है ना मुझे बड़ा अच्छा लगता है मुझे बैलेंसिंग करना मेरा शौक है मेरा चाव है मेरा जो इंग्विश में आचकल बच्चे कहते हैं ना I love exercise बढ़ा I love यायाम I love आसन यह मैं कह सकत हूँ कि मुझे make up करने में बिल्कुल मजा नहीं आता मैं किसी को मेरे बच्चे ओको करते देखते हैं जैन आप चा ludzi कि सी ने पोछा था कि गोपाली आपकी भतीजी है, हाँ गोपाली जानवी, मतलब वो सब मेरे बरिष्टेदार है, मेरे अपने हैं, मेरे भाई भावी सब गीता भावी है, अनलब गीता अंजली की वरी मेरी भावी है, जो आप एदि उनके वीडियो देखते हूं, क्योंकि उनके व्लॉगर बहुत ये एक साइड से तो हो रहा है, पर दूसरी साइड से भी राम राम होगी, नहीं होने वाला है, बिल्कुल नहीं होने वाला है, अरे बाप रे, दूसरा साइड का अंगुछा तो पकड़ मी नहीं आ रहा, बाप बहुत ताकत लगई, नहीं हो रहा है, नहीं होगा बाई, न यह नहीं हुगा अरे दूसरे हाँ पर मैंने अपने आपको संतुष्टी देले कोई बात नहीं दीरी दीरी आ जाएगा पहले मैं यह कर लेती थी मुझे बड़ा अफसोस लगता है क्या करूं पर क्या करूं मेरी स्थरीर की स्थिती बिगड़ गई थी क्या ना हम जानबुश पर हम ऐसे करने तो ऐसे हो जाएगा अब यह आगे भी ताली बज़री पीछे भी ताली बज़री आप इसको स्लो करके देखे ना स्लो मोशन में यह दोनों साइड आपको ताली बज़री आगे पीछे दोनों साइड पर हां आपको ताली नहीं सुनाई देगी पर हां दिख अज किया था हाँ चक्की चलाई थी यह बैठके नहीं चलाई आज मैंने पैर चोड़े करके चक्की नहीं चलाई है पर आप देख सकते हैं कि आज थोड़ा बॉड़ी फ्लक्सिबल हुआ है और यह धीरी-धीरी इसकी फ्लक्सिबिल्टी और बढ़ती जाएगी हाँ क्या है फ्लक्सिबल्टी बहुत ज़री है आपकी एच कोई भी हो एच कोई भी हो मैटर नहीं करता है पर बॉड़ी में तो फ्लक्सिबल्टी होना ज़रूरी होता है आज मने पहली बार यह से पद्मासन लग आया और मुझे मैं कभी-कभी ऐसा लगत चीर बहुत अच्छी लगते जब यह एक्सेज मेरे से हो गई तो यह पैरों को जो है ना अपने आप टिका देना भारी होता है पर हो गया मेरे पासे बहुत पले बच्ची आती थी वो कर लेती थी वो बच्ची थी लब करीब 12-13 साल की रही होगी बड़े अच्छे से कर लेती हूं नीचे से पैर निकालत कि पेट कम लग रहा है तो बड़ा अच्छा काम हो रहा है और नहीं लग रहा है तो मैं मतलब अपने हाप में तोड़ा लग रहा है के बई मैं ओवर कॉंफिडेंस में जा रही हूं पता नहीं क्या हो रहा है यह एक्चिल में हाथ तो वैसे बांगे करती थी पर आज मैंने कि सांथा संवा хват आजनकों मेंНе पहले बि किया था बहु材 लुए होंगी तो मुर zij दुबारा कर लिए अजयت में इसे हैं । घुटन के स conducted यह नहीं होता है। यह चुंझि क्या है ना कि जो जादा अमारे हिप्स के ऊपर से थोड़ा जान, लोबर बली फेट होता है वहां से हिलता है और ये जो अभ्यास है न मित्रो ये बहुत धांसु वाला भ्यास है धांसु वाला भ्यास इसको इसलिए बता रही हूं न ये अभ्यास करने से मतलब पूरा बॉड़ी का पसीना चुट जा ये क्या है न मैंने कल भी बताया था ये जो हमारी उंगलियां जैसे मुर्ती है न ये हमारे हिप्स के जॉइंट और कंधे के जॉइंट और प्लस गर्दन इस सारे के सारे जॉइंट को फ्लेक्सिवल बनाता है और यही हमारे मैं पॉइंट होते हैं जो हमारे बॉड़ी को बनने में हमारी साहता करते हैं और धिरे धिरे टाइमर हमारा आगे बढ़ रहा है धिरी धरी उजाला होता जार रहा है और ये उपर को Fitness करना है ये हमारे फिप्लों को खोलेगा अपर गयालिफेट को कम करेगा और ये जब हम Balance करते हैं अच्छा ब्यास करें के अंग करें दियान करें तो हम आप तरीके कर सकते हैं यह द्यान Tanaj करता है जब हम पल्थी मारके बैठके ध्यान करते हैं वह में दूसरी दिशा मिले जाता है पर यह हमारे जागरती का ध्यान होता है तो इसमें भी आप धी ध्यान करेंगे यह बहुत अच्छा भ्यास होता है जागरती का भ्यास है और जिनको पैर में एड़ी में प्रॉब्लम था यह हम रोज करेंगे तो आपको पता चलेगा और कैसे होगा वह भी पता चलेगा अलग लग अभी करेंगे और कुछ अभ्यास हैं जो डेली होने वाले क्योंकि वह बॉड़ी की के लिए ज़रूरी है यह मैं अभी किया था पैरों को उपर नीचे करना और उसके बाद अब मैं जो करने जा रही हूं ये उंगलियों को उपर नीचे किया है, उंगलियां जो है न हमारे पेर के उंगलियां, ये थोड़ा फ्लेक्जिवल होनी ज़रूरी है क्योंकि उस अफ्यास के बाद, जिसमें उंगलियां मुझति हैं, ये कई लगट करने तो उंगलियां रिल youngest हो जाती हैं, अब यह जो व्यायम नहीं कर पा रहे हैं जिसे व्यायम नहीं होता है वह पूरे पैर को कैसे हिला के अपने पैर के पंजे के एडी के और पिंडियों के दर्थ को ठीक कर सकते हैं और घुट्टों को भी ठीक कर सकते हैं यह पहले यह करना होता है फिर यह वह मैंने वाद में कर तो फिर में दूसरे तरीके से आपको रखे लिखाती हूं ताकि आप भी उस बात को अच्छे से समझ सकें बच्चे को जूला जूलाना होता है मेरा बच्चा जब छोटा था उसको बहुत जूला जूलाना पड़ता था मुझे करते-करते वह याद आ रहा था अब दूसरे पैसे जैसे एक प्रसे अभियास किया है वैसे हम दूसरे पैसे भी अभियास करेंगे पूरा ओपर नीचे आगे पीछे और यह जो मैंने किया है मेरे पैर की उंग्लियों में मैंने हाथ की उंग्लिया फसा रखें आप इसको ठीक से देखेंगे ना पता चल जाएगा कि पैर की उंग्लियों में हाथ की उंग्लिया कैसे फस ही हुई है यह फसेंगे ना इससे क्या होता है हाथ की उंग्लिया और पैर की उंग्लियों के एक् लगातार देखते रहे हैं ताकि आपको समझ में आए कि हम क्या कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं ठीक है न यह आप कई वर क्या है न थोड़ा थोड़ा देखते कभी कभी नहीं देखते तो समझ से हो जाती है तो आपको पुरी बाते समझ में नहीं आएंगी इसलिए रेगुलर दर फेल्विक मसल्स को मजबूद बनाने के व्यायम है। हमें फिसा give to myself in real people. फिसे थि एककप्विक मजबूद करें दुसरा पेट पार हैं। धातु भी हैं dhatoor। अब याद आ गया है कि बक्रव बंजबूद बनाता है। तो इसके लिए मैंने इस अभ्यास को किया कि भई कैसे हो जा रहा है अब ये अपने बोडी को और फ्लक्जिबिल बनाने के लिए देखिए आप जैसे जैसे अभ्यास करते जाएंगे वैसे वैसे फ्लक्जिबिल्टी बढ़ते जाएगी कली अभ्यास मैंने नहीं किया था बताया है या न्चनलन व आयम प्लै-ेस जिए आपको इस वीडि़ो के दिसक्रप्स्यम रेज्धिस cheap ने करें जोज़्ग के वूदिक को देख के कर सकते हैं यह चाहिए दूम, प्राइब यहां होता हो वज़ knocked प्रभाव में आपको बतादू दिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारी वीडियो और मिलने वाले हैं जो आपके हर रोक का समाधन बताने वाले हैं दवा मुक्ति और वायरस के प्रभाव में आपकी समयस्याओं पर विश्प्रस्थी वीडियो मिलेंगे उसके अलावा धातुरो, उदरो, जैसी प्रेलिष्ट भी आपको मिलेंगी और य। यद्धी आपको अपने रोकन ही वीडियो नहीं मिल पुल रहे हैं तो आप वीडिय और यह हम अपने आपको स्वस्त बनाने में अपनी साहिता करने के लिए हमारा एकाग होना बहुत जरूरी है और जितने देर में वीडियो बना रही हूं अतनी देर मेरे मन के सारे विचार में कम से कम निकल जाते हैं और उसके बाद फिर से हम आसनों के अभ्यास में भी धरती मात्रों को प्रणाम करते हैं और अभी भी हम धरती मात्रों को प्रणाम करेंगे क्योंकि प्रणाम जो है न हम जितना प्रणाम करते हैं उतना हम जुकते हैं उतना हम अपने आपको स्वस्त बनाते हैं हाँ अभ्यास ये ओम करके उचान के बाद गरम हथिलियों को आँखों पे लगाते हैं उसके बाद छाते पे पेट पे पैरों पे और उसके बाद हाथों पे घुमाना है और उसके बाद हाथों को आखों के सामने लाना है ओम बोलना है और उसके बाद धर्ती माता को प्रणाम ये बहुत आवश्यक है और हम ये वंदे मात्रम करते हैं ताकि हमारा भूमी के प्रति हमारा राश्च के प्रति हमारा कृतक यता हमारी व्यक्त को हो सके और उसके बाद फिर से कहा ना कृतक यता उसके बाद सब को नमस्ते धन्यवाद वंदे मात्रम